नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्र की पूजा में शुद्धता और पवित्रता का बहुत बड़ा महत्व होता है। अक्सर आप पूजा करते हैं लेकिन पूजा का आपको पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि आप कोई ना कोई गलती अवश्य कर देते हैं। मैं आज आपको बताऊंगा कि नवरात्र की पूजा में क्या गलती आप ना करें ताकि आपको पूजा का पूर्ण फल प्राप्त हो। अक्सर लोग नवरात्र की पूजा में कोई ना कोई गलती अवश्य कर देते हैं, जिससे उनको पूजा का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। मैं आज आपको बताऊंगा कि पूजा करते समय किस चीज़ की सावधानी आपको बरतनी है, क्या देवी को अर्पित करना है, क्या देवी को अर्पित नहीं करना है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे ताकि आप पूजा में कोई गलती ना करें। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि नवरात्र में भूल कर भी दो चीज़ें देवी को अर्पित ना करें। पहली चीज़ तुलसी और दूसरी चीज़ दुर्वा घास। ये दो चीज़ें देवी को अर्पित नहीं की जाती है। अगर आप गलती से भी तुलसी और दुर्वा घास देवी को अर्पित कर देते हैं नवरात्र के समय में या किसी अन्य समय में भी, तो आपकी पूजा निष्फल हो जाएगी और पूजा का पूर्ण फल आपको प्राप्त नहीं होगा। इसके साथ साथ जब आप नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना करते हैं तो कलश में कभी भी स्टील या लोहे के लोटे या बर्तन का प्रयोग ना करें। सबसे उत्तम होता है गोल्ड का बर्तन प्रयोग करना। अगर आप गोल्ड का प्रयोग नहीं कर सकते हैं तो चांदी, पीतल या मिट्टी के कलश का भी प्रयोग अच्छा माना जाता है। तो आपको लोहे या स्टील का प्रयोग नहीं करना है कलश में। आपको गोल्ड, चांदी, पीतल या मिट्टी के कलश का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके साथ साथ नवरात्रि में अगर आप कोई गलती कर देते हैं जिससे आपको पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है, जैसे आप क्या करते हैं कि बाहर या दुकान से लाया हुआ प्रसाद देवी को अर्पित कर देते हैं। देखिए, नवरात्र में मैंने आपको बताया कि शुद्धता और पवित्रता का बहुत ध्यान रखा जाता है, तो ये कोशिश करें कि घर में बनाए हुई प्रसाद को ही देवी को अर्पित करना चाहिए। बाहर या दुकान से लाया हुआ प्रसाद देवी को अर्पित ना करें तो ये आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि देवी की पूजा में शुद्धता का विशेष ध्यान रखा जाता है। इसके साथ साथ नवरात्रि की पूजा में पूर्ण फल प्राप्ति के लिए अखंड ज्योत जलाएं। अगर आप घर में अखंड ज्योत जलाते हैं तो उसे कभी भी बुझने बुझने ना दें। इससे आपके घर में माँ देवी विराजमान होगी और आपको माँ की कृपा मिलती रहेगी। तो ये कोशिश करें घर में अखंड ज्योत अवश्य जलाएं। इसके साथ साथ देवी की पूजा में घर में अगरबत्ती ना जलाएं। अगरबत्ती जलाना शास्त्र के अनुसार वर्जित माना गया है, क्योंकि अगरबत्ती के अंदर बांस होता है जिसे घर में जलाना शुभ नहीं होता है। इसीलिए आप धूप बत्ती का ही प्रयोग करें देवी की आराधना पूजा में, तो ये आपके लिए बेहतर होगा। इसके साथ साथ माँ देवी की पूजा में कभी भी स्टील के बर्तन का प्रयोग ना करें। आप चाहे तो सोना, चांदी, पीतल का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन स्टील के बर्तन का प्रयोग शास्त्र के अनुसार वर्जित माना गया है, तो आप स्टील के बर्तन का प्रयोग ना करें। तो मैंने आज आपको बताया कि देवी की पूजा में क्या सावधानियां आपको बरतनी है, क्या चीज़ें देवी को अर्पित करनी है और क्या नहीं अर्पित करनी है। देवी की पूजा में आप अगरबत्ती ना जलाएं, स्टील के बर्तन का प्रयोग ना करें, ये आपके लिए बेहतर होगा। और इसके साथ साथ देवी को जो कुछ भी आप अर्पित करते हैं वो कोशिश करें कि घर में बनाकर ही देवी को अर्पित करें, तो ये आपके लिए उत्तम होगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि देवी की आराधना में उनसे भी कोई गलती ना हो। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।